पिछले क्लास में हमने चॉकलेट स्पंज बनाना सीख लिया था। आज हम इसको आइसिंग करेंगे। आज हम एक black forest cake बनाएँगे। सबसे पहले क्रीम को बीट कर लेते हैं। क्रीम को कैसे बीट करना है मैंने पिछले क्लास में आपको सिखाया था। जो भी न्यू है, आप जाके वहाँ पे देख सकते हैं, चैनल में अपलोड है कैसे क्रीम प्रॉपरली बनाना है। ये देखिए सॉफ्ट पीक आ गया है। अभी इस क्रीम में थोड़ा सा वनीला एसेंस ऐड करेंगे। अब एक स्पैचुला से इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो एसेंस है पूरा क्रीम में अच्छे से मिक्स हो जाए। black forestcake में आपको वनीला एसेंस या तो चॉकलेट एसेंस दोनों में से आपको जो पसंद है आप डाल सकते हो। अभी क्रीम को पाइपिंग बैग में भर लेंगे। थोड़ी से पानी के अंदर वनीला एसेंस डालेंगे और इसको मिक्स कर लेंगे। एट इंच का केक बोर्ड हम लेंगे। सबसे पहले थोड़े से डार्क चॉकलेट को हम ऐसे कट कर लेंगे। अभी मैं चॉकलेट स्पंज को डीमोल्ड कर लेती हूँ। अब मैं इसमें से बटर पेपर निकाल लेती हूँ। अभी इसकी ये जो टॉप पोर्शन है इसको थोड़ा सा काटेंगे क्योंकि ये थोड़ा सा डोम की तरह है। अभी केक को मैं थ्री लेयर्स में कट कर लेती हूँ। आइसिंग के बाद केक जब कंप्लीट होगा तो ये 500 ग्राम बनेगा, मतलब आधा किलो। आज आपको मैं इस ring से केक बनाना सिखाऊंगी, एकदम इजी है। सबसे पहले एक लेयर लेंगे और उसके चारों तरफ ऐसे रख के जो भी एक्स्ट्रा है उसको कट करके निकाल लेंगे। अभी मैं तीनों लेयर्स को ऐसे ही कट कर लूँगी ताकि तीनों इक्वल बने।
अब मैं केक बोर्ड के ऊपर थोड़ा सा क्रीम लगाऊँगी और उसको स्प्रेड कर लूँगी और एकदम मिडिल में मैं ये केक का जो ring है इसको रख लूँगी। अभी केक का जो मिडिल लेयर है उसको लेके मैं ऐसे प्लेस करूँगी। अभी हमने जो एसेंस सिरप बनाया था उसको अच्छे से स्प्रिंकल करेंगे। अब ये पाइपिंग बैग से हम क्रीम को स्प्रेड करेंगे। मैं शुरू से ही आपको बोल रही हूँ कि इस पाइपिंग बैग से ही आपको क्रीम को स्प्रेड करना है। क्रीम कितना देना है ये आप कस्टमर से हमेशा पूछ लीजिएगा कि लेयर्स में आपको ज़्यादा क्रीम चाहिए कि कम क्रीम चाहिए। अब मैं स्पैचुला से थोड़ा सा इसको बराबर कर दूंगी। अब मैंने जो चॉकलेट को टुकड़ा करके रखा था उसको दे देती हूँ। अब मैं इसके ऊपर थोड़ा सा चॉकलेट का ट्रफल डाल दूंगी, ऐसे ड्रिजल कर लूँगी। आप चाहो तो पाइपिंग बैग में डाल के भी ऐसे कर सकते हो। अब हम इसमें और एक लेयर रखते हैं। ट्रफल आपकी मर्जी है, आपको ज़्यादा डालना है तो आप डाल सकते हो, बिना डाले भी बना सकते हो। अब यहाँ पे एसेंस का जो सिरप बनाया था उसको डालेंगे। अब फिर से पाइपिंग बैग से पूरा चारों तरफ अच्छे से क्रीम को लगाएंगे। अब क्रीम को अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे ताकि ऊंचा नीचा ना रहे। अब इस लेयर के ऊपर हम थोड़ा सा चॉकलेट डालेंगे। अब इसके ऊपर हम थोड़ा सा ट्रफल को ऐसे डालेंगे।
अभी मैं और एक लेयर को इसके ऊपर डालती हूँ। ये एकदम नीचे वाला लेयर है। शुरू से ही हमने इसकी कटिंग की थी, इसलिए कोई दिक्कत नहीं हो रहा है। अभी इसमें एसेंस सिरप को डालेंगे। अभी ये जो ring है, इसके साइड को एकदम टच करा के हमें क्रीम देना पड़ेगा। ये आउटर साइड है, इसलिए हमें गैप बिल्कुल भी नहीं रखना है। एकदम एक दूसरे को लाइन को टच करके देना है। इस क्रीम की मदद से आपकी जो केक है, वो एकदम हाइट बराबर रहेगी और एकदम क्लीन आएगा। ऊपर से आपकी जो साइज़ है, वो प्रॉपर आएगी। लगेगा नहीं कि आप बिगनर हो, ऐसे लगेगा आप कई महीनों से जैसे केक बना रहे हो। थोड़ा सा ऐसे साइड टू साइड या आगे पीछे आपको करना है। यहाँ पे थोड़ा सा और क्रीम चाहिए। अब इसको स्पैचुला से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इससे जहाँ पे भी क्रीम कम होगा वहाँ पे लग जाएगा और हर तरफ बराबर से लग जाएगा। अब मैं ऊपर को कैसे क्लीन कर रही हूँ आप देखिए, ध्यान से देखिए एकदम। ये देखिए अभी हो गया, एकदम क्लीन है, कहीं पे भी थोड़ा सा भी इधर उधर नहीं है। अब मैं इस केक को 10 मिनट के लिए फ्रिज में रख देती हूँ ताकि थोड़ा सा सेट हो जाए। अब मैंने ये जो ट्रफल बनाया था इसको एक पाइपिंग बैग में डाल देंगे। ये एकदम ठंडा है। ट्रफल कैसे बनाना है मैंने वीडियो अपलोड कर दिया है, आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं। 10 मिनट बाद मैंने केक को फ्रिज से निकाल लिया। अब हम ring को निकालेंगे। मैं कैसे कर रही हूँ आप थोड़ा सा देखिए।
ये देखिए, आराम से ring निकल गया। अब हम केक का जो साइड वाल है उसमें क्रीम लगाएंगे। आपको पाइपिंग बैग से ही लगाना है, गैप बिल्कुल नहीं छोड़ना है। अब एक स्पैचुला से हमें आगे पीछे आगे पीछे ऐसे करते जाएंगे। इससे क्या होगा, जहाँ पे भी थोड़ा सा ज़्यादा ऊंचा क्रीम होगा और जहाँ पे नीचा होगा वहाँ बराबर हो जाएगा। साथ में जो भी एयर बबल इसके साथ में होंगे वो भी निकल जाएंगे। एयर बबल होने से आपको छेद छेद नज़र आएंगे। क्रीम चाहे आप कैसे भी दो, स्पैचुला से दो या पाइपिंग बैग से दो, आपको आगे पीछे करते हुए क्रीम को स्प्रेड करना है। अब मैं स्पैचुला को एकदम स्ट्रेट रखूंगी और थोड़ा-थोड़ा करके घुमाते जाऊंगी टर्न टेबल को। ये देखिए, और अब ये एकदम से प्लेन हो जाएगा। ये देखिए, अब ऊपर में जो थोड़ा बहुत क्रीम गया है उसको साफ कर लेंगे। अब हम एक केक कॉम्ब से साइड को ऐसे डिज़ाइन दे देंगे। अब ऊपर में जो भी थोड़ा-थोड़ा क्रीम आया है इसको हम क्लीन कर लेंगे। स्पैचुला को पानी के जग में आपको डुबाना है और फिर इसको थोड़े सा झाड़ के फिर इसको केक के ऊपर ऐसे क्लीन करना है। अब यहाँ पे मैंने एक एन वन का नोज़ल लिया है। अब इसको पाइपिंग बैग के अंदर डाल देती हूँ। अब इस ट्रफल को भी इसके अंदर डाल देंगे। ट्रफल कैसे बनाना है ये मैंने वीडियो बना दिया है, आप चैनल में जाके देख सकते हैं। इसमें डालने से वीडियो बहुत लंबा हो जाता। अब मैं एक डब्बा का ढक्कन ले लूँगी और इसके ऊपर मार्किंग कर लूँगी।
अब हमने ये जो बनाया था इसको ड्रिपिंग इफेक्ट दे देंगे। अब हमने जो लाइन बनाई थी उसी लाइन के ऊपर ऐसे इसको स्प्रेड करेंगे। अब मैं एक स्पैचुला से इसको स्प्रेड कर लूँगी। अब इसके ऊपर थोड़े से फूल बना लेते हैं। डिज़ाइन कैसा भी आप अपने पसंद से कर सकते हो। अब मैंने थोड़े से गार्निशिंग बनाए थे, इसको भी इसके ऊपर रख देते हैं। गार्निशिंग की वीडियो चैनल में अपलोड है, आप जाके वहाँ पे देख सकते हो। अब इसके ऊपर एक एक चेरी हम रख देंगे।
अब ये जो बीच का पोर्शन है, यहाँ पे आप हैप्पी बर्थडे का टैग लगा सकते हो, या तो चॉकलेट का जो कर्ल्स बनाया था उसको तोड़ के थोड़ा सा इसमें रख सकते हो, या तो चॉकलेट को कद्दूकस करके भी आप यहाँ पे रख सकते हो। चॉकलेट से राइटिंग बार कैसे बनाना है वो भी आपको सिखाया है, चैनल में अपलोड है। मैंने एक में इसलिए नहीं डाला क्योंकि ये 50 मिनट के आसपास हो रहा था, तो इतना टाइम शायद देखने के लिए आप लोगों को अच्छा ना लगे, इसलिए मैंने अलग-अलग छोटे-छोटे वीडियोस बना लिए हैं। अभी एक छोटा सा स्टार नोज़ल डाल के पाइपिंग बैग में हम बॉर्डर बना लेते हैं। ये बॉर्डर आपको भी आता है, एकदम इजी है, मैंने सिखाया था। ये देखिए black forest cake रेडी है। इस तरह से आप बनाएंगे तो केक कहीं से भी ऊंचा नीचा नहीं होगा और बहुत इजीली बहुत जल्दी बन जाएगा। ये देखिए, ये जो पहले मैंने डिज़ाइन बनाया था ऐसे भी आप बना सकते हो। अभी राइटिंग बार में हैप्पी बर्थडे लिखते हैं। मेरे पास पाइपिंग बैग नहीं था इसलिए अच्छे से लिखा नहीं गया, ये पॉलीथीन था। आप इसको ऐसे प्लेस कर सकते हो। नेक्स्ट क्लास में हम एक डच क्रीम आइसिंग सीखेंगे। Please like, share and subscribe.